हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम देखने वाले 12 ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स दोस्तों, RR VS GT यानी Rajasthan Royals versus Gujarat Titans के बीच के मैच की। जैसे कि मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। और ऑफकोर्स अगर आपने टीम नहीं बनाई तो नीचे भी क्रिएट टीम का ऑप्शन मिलता है और माई टीम पर जाके भी आप क्रिएट टीम कर सकते हैं। जैसे कि मैंने ऑलरेडी बारह टीम्स यहाँ पे बना के रख रख दी है और वहाँ मैं my team पर क्लिक करके एक एक करके सभी टीमों को किस किस को लेना है, किस किस को नहीं लेना और कैप्टन वाइस कैप्टन किसे बनाना है, ये सब बातें मैं प्रीव्यू करके आपको दिखाने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं खींचते, my team पर क्लिक करते हैं और एक एक करके सभी टीमें प्रीव्यू करके दिखा देता हूँ। तो पहली टीम की बात करूँ तो यहाँ पर सबसे अलग मैं पहले ही टीम में कर ले रहा हूँ। जैसे कि यहाँ पर रिद्धिमान शाह, जॉस बटलर और संजू सैमसन, तीनों कीपर्स को मैं साथ में लेने वाला हूँ क्योंकि तीनों अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं दोस्तों और तीनों बढ़िया बैट्समैन हैं। उसके बाद डेविड मिलर, हेटमायर, शुभमन गिल और यशस्वी जायसवाल, चार बल्लेबाजों को लूँगा और अश्विन, विजय शंकर और हार्दिक पांड्या तीन ऑलराउंडर रहेंगे और युजवेंद्र चहल सिर्फ अकेले ही गेंदबाज मेरे पास रहेंगे। तो इसीलिए यहाँ पर तो युजवेंद्र चहल एक अच्छे खासे गेंदबाज है और मुझे लगता है ये विकेटें ले सकते हैं कल, तो इसीलिए यहाँ पर इनको अकेले को मैंने लिया है। तो ऑफकोर्स यहाँ पर पहली टीम का कैप्टन मैं जॉस बटलर को बना रहा हूँ क्योंकि हम सबको पता है किस तरह के बैट्समैन है, और शुभमन गिल को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों अपनी अपनी टीमों के लिए ऑलराउंड ओपनिंग के लिए आते हैं दोस्तों। और सबसे बड़ी बात है कि आप यहाँ पर दोनों का परफॉर्मेंस अच्छा खासा रहा है अभी तक। हाँ, बटलर का हर साल की तरफ तरह नहीं रहा है, लेकिन अच्छा ही परफॉर्मेंस रहा है। यहाँ पर उल्टा करना चाहे तो कर सकते हैं, गिल को कैप्टन और बटलर को वाइस कैप्टन भी आप बना सकते हैं, लेकिन मैं अभी इसी तरह से रखूँगा। इस टीम को आप ग्रैंड लीग के लिए, बड़ी बड़ी लीगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कीजिएगा। स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना है नहीं करना है मैं आप पर छोड़ता हूँ। इस टीम को क्लोज करते हैं, दूसरी टीम देख लेते हैं। दूसरी टीम की बात करूँ तो बटलर और संजू सैमसन इन दोनों को ही रखूँगा। रिद्धिमान शाह को ड्रॉप करूँगा क्योंकि इन दोनों का परफॉर्मेंस अच्छा खासा रहा है, रिद्धिमान शाह का ठीक ठाक रहा है। उसके बाद डेविड मिलर, शुभमन गिल, देवदत्त पडिक्कल, यशस्वी जायसवाल, तो इस तरह से चार अच्छे खासे बैट्समैन है मेरे पास। इसके बाद आर अश्विन, फिर से विजय शंकर और हार्दिक पांड्या, तीनों ऑलराउंडर फिर से मेरे पास रहेंगे। इस बार मैंने मोहम्मद शमी ज़बरदस्त गेंदबाजी की थी लास्ट मैच में और संदीप शर्मा भी काफ़ी बेहतरीन फॉर्म में लग रहे हैं, तो इसीलिए इन दोनों को मैं इस टीम में एज अ गेंदबाज चूज़ कर रहा हूँ। बाकी किसी और को इस टीम में मैं नहीं लूँगा क्योंकि आ, हमारी टीम बन चुकी है। कुल मिला के ज़बरदस्त टीम बनी है। इस टीम का कैप्टन ऑफकोर्स लास्ट मैच में हंड्रेड बनाने वाले यशस्वी जायसवाल को कैप्टन बनाऊंगा, तो वही ऑलराउंडर हमारे हार्दिक पांड्या को मैं इस टीम का वाइस कैप्टन बनाऊंगा क्योंकि जायसवाल काफ़ी ज़बरदस्त बैटिंग कर रहे हैं और काफ़ी बढ़िया फॉर्म में, तो इसीलिए कैप्टन बनाना ज़रूरी है। तो हार्दिक पांड्या बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर सकते हैं और जो लास्ट मैच में उन्होंने किया, हालांकि जीत नहीं दिला पाए थे, लेकिन फिर भी इनको मैं इस टीम का वाइस कैप्टन जरूर बनाऊंगा। दोनों ज़बरदस्त है दोस्तों। यहाँ पर फिर से कहूँगा आप उल्टा करना चाहे तो कर सकते हैं, पांड्या को कैप्टन और जायसवाल को वाइस कैप्टन, लेकिन जायसवाल ज़्यादा बेटर ऑप्शन मुझे लग रहा है। इस टीम को मैं ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग या बड़ी बड़ी लीगों के लिए ज़रूर सजेस्ट करूँगा, लेकिन स्मॉल लीग के लिए भी यहाँ पर कोई रिस्की टीम मुझे नहीं लग रही है, तो लगा सकते हैं। चलिए दूसरी टीम को क्लोज करते हैं, तीसरी टीम देख लेते हैं। तीसरी टीम में मैं रिद्धिमान शाह और जॉस बटलर के साथ जा रहा हूँ। उसके बाद डेविड मिलर, शुभमन गिल, देवदत्त पडिक्कल, मनोहर, जी हाँ और दोस्तों मनोहर और यशस्वी जायसवाल। मनोहर और पडिक्कल भी इतना बुरा नहीं कर रहे जितना मतलब इनको कहीं किसी भी टीम में ना लिया जाए, तो इसलिए इन दोनों को भी मैं इस टीम में ज़रूर ले लूँगा। उसके बाद आर अश्विन और हार्दिक पांड्या ही मेरे पास रहेंगे। विजय शंकर को मैं इस टीम में ड्रॉप करूँगा दोस्तों। उसके बाद मेरे पास गेंदबाजी में मोहित शर्मा और कुलदीप सेन। कुलदीप सेन को भी कुछ जगह पर ज़रूर लीजिएगा, काफ़ी अच्छे गेंदबाज है। हालांकि पहला मैच उनका अच्छा नहीं रहा है लास्ट मैच, लेकिन फिर भी इनको ज़रूर लीजिएगा, गेंदबाजी काफ़ी अच्छी करते हैं। इसके बाद ये टीम भी काफ़ी बढ़िया है। इस टीम के कैप्टन शुभमन गिल और देवदत्त पडिक्कल वाइस कैप्टन रहेंगे दोस्तों। यहाँ पर मैं यहाँ पर नहीं कहूँगा उल्टा कीजिए, क्योंकि शुभमन गिल ज़्यादा बेटर है अगर देखा जाए तो, इसीलिए इनको ही कैप्टन मैं बनाऊंगा। और पडिक्कल भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर रहे हैं अभी कुछ मैचेस से, तो इनको भी मैं वाइस कैप्टन या कहीं ना कहीं कैप्टन भी ज़रूर बनाऊंगा, लेकिन इस टीम में इसी तरह से रखूँगा। ये टीम भी आपको काफ़ी बढ़िया टीम बनी है, तो इस टीम को भी आप ग्रैंड लीग या बड़ी लीग या स्मॉल लीग किसी भी लीग के लिए यूज़ करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। चलिए दोस्तों तीसरी टीम भी हमारी हो चुकी है, चौथी टीम की बात कर लेते हैं। अब बात करते हैं तो चौथी टीम में आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं रिद्धिमान शाह और संजू सैमसन के साथ जा रहा हूँ। दोस्तों आपको याद होगा पहली टीम में मैंने तीनों कीपर को लिया था, उसके बाद मैंने यहाँ पर एक टीम में बटलर और संजू सैमसन को लिया। अब रिद्धिमान शाह और संजू सैमसन दोनों को लूँगा, बटलर को ड्रॉप करूँगा, क्योंकि इस बार ऐसा नहीं लग रहा कि बटलर हर मैच में अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे, इतना भरोसेमंद नहीं लग रहे, तो आप कुछ टीमों में से उनको ड्रॉप भी कर सकते हैं, अगर बशर्ते आपको उसकी रिप्लेसमेंट अच्छी मिलनी चाहिए। यहाँ पर मैंने देखिए उसकी वजह से मेरे पास छः बल्लेबाज हो चुके हैं, David Miller, Hetmyer, Shubman Gill, Devdutt Padikkal, Abhinav Manohar, Yashasvi Jaiswal. तो दोस्तों छः बल्लेबाज ये ऐसे हैं, इनमें से आप किसको निकालेंगे किसको रहेंगे ये काफ़ी मुश्किल फैसला है, तो इसीलिए यहाँ पर छः बल्लेबाजों के साथ भी जाना ज़रूरी है। इसके बाद यहाँ पर मैं और एक थोड़ा हटके फैसला ले रहा हूँ, सिर्फ हार्दिक पांड्या को ले रहा हूँ ऑलराउंडर में, ना ही मैंने यहाँ पर शंकर को लिया है और ना ही आर अश्विन को ले रहा हूँ, दोनों को मैंने इस टीम से ड्रॉप कर दिया। इसके बाद युजवेंद्र चहल और मोहम्मद शमी, इन दोनों को इस टीम में ले रहा हूँ एज गेंदबाज। शमी तो काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में ही, चहल भी शुरुआत में काफ़ी बढ़िया कर रहे थे, पिछले एक दो मैचेस से थोड़ा परफॉर्मेंस डाउन है, लेकिन फिर भी इनको टीम में ज़रूर रखिएगा, कभी भी गुच्छे में विकेट ले सकते हैं। इस टीम का कैप्टन मैं संजू सैमसन को बनाऊंगा, अभिनव मनोहर को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। संजू सैमसन काफ़ी बढ़िया है, बैटिंग तो कर ही लेते हैं, साथ ही साथ स्टंपिंग, रनआउट या कैचिंग यानी कीपिंग के भी पॉइंट एक्स्ट्रा दे सकते हैं, तो इसलिए कैप्टन बना रहा हूँ। तो अभिनव मनोहर काफ़ी अच्छी बैटिंग करते हैं, तो इसीलिए वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। कुल मिला के इस टीम को मैं ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग या बड़ी लीगों के लिए सजेस्ट करूँगा, स्मॉल लीग के लिए सजेस्ट नहीं करूँगा, थोड़ी अलग है तो ग्रैंड लीग या बड़ी लीग आप ज़रूर इस टीम से जीत सकते हैं। इस टीम को क्लोज करते हैं। पांचवी टीम किस तरह से बने हैं वो भी देख लेते हैं। पांचवी टीम में मैं सिर्फ और सिर्फ जॉस बटलर के साथ जा रहा हूँ दोस्तों। उसके बाद डेविड मिलर, हेटमायर, शुभमन गिल, देवदत्त पडिक्कल और यशस्वी जायसवाल, तो पांच बल्लेबाज रहेंगे। यहाँ पर मैं आपको एक बात ज़रूर बता दूंगा कि मैं यशस्वी जायसवाल और शुभमन गिल को कहीं पे भी ड्रॉप नहीं करूंगा, इन दोनों पर हर टीम में दाव लगाऊंगा। तो इस तरह से पांच बल्लेबाज है। उसके बाद विजय शंकर और हार्दिक पांड्या दो ही ऑलराउंडर रहेंगे और यहाँ पे फिर से मैंने अश्विन को ड्रॉप कर दिया है। Yuzvendra Chahal, Mohammed Shami, Trent Boult, Trent Boult भी काफ़ी ज़बरदस्त है, हम सबको पता है, तो ये भी विकेटें निकाल सकते हैं, तो इसीलिए चहल और शमी के साथ मैं ट्रेंट बोल्ट के भी साथ जाऊँगा। तो इस तरह से यहाँ पर तीन गेंदबाजों को लिया है दोस्तों। इस टीम का कैप्टन हार्दिक पांड्या और हेटमायर इस टीम के वाइस कैप्टन रहेंगे। हेटमायर ने भी शुरुआत में काफ़ी ज़बरदस्त पारियाँ खेली थी दोस्तों, हालांकि पिछले दो तीन मैचेस से वो भी इतना खास परफॉर्मेंस नहीं कर रहे, तो इसीलिए अभी फिलहाल तो इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ और हार्दिक ज़बरदस्त बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, तो इसलिए कैप्टन बना रहा हूँ। कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी बढ़िया है, ग्रैंड लीग, बड़ी लीग या स्मॉल लीग किसी भी लीग के लिए ये टीम अच्छी खासी है, ज़रूर आप अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं या ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग या बड़ी लीग जीत भी सकते हैं। इस टीम को भी क्लोज करते हैं। छठी टीम देख लेते हैं। छठी टीम की अगर बात करूँ तो दोस्तों सिर्फ रिद्धिमान शाह के साथ जा रहा हूँ। हर वो ऑप्शन मैं यहाँ पर चूज़ कर लेना चाहता हूँ जिससे आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं। तो हो सकता है दोस्तों कल संजू सैमसंग भी और बटलर भी अच्छा परफॉर्म ना करे और रिद्धिमान शाह का परफॉर्मेंस उनसे भी बढ़िया हो जाए, तो इसीलिए ये भी आ, मुझे पता है ये लीग मतलब ये टीम थोड़ा काफ़ी रिस्की है, तो लगाए ना लगाए आप पर छोड़ता हूँ, लेकिन ऑप्शन दिखाना मेरा काम है दोस्तों, तो इसीलिए हर वो ऑप्शन दिखाना चाहता हूँ जिससे आप ग्रैंड लीग जीत सके। इसके बाद डेविड मिलर, शुभमन गिल, देवदत्त पडिक्कल, यशस्वी जायसवाल, चार अच्छे खासे बैट्समैन है दोस्तों जो कि अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। इसके बाद आर अश्विन, जेसन होल्डर, विजय शंकर और हार्दिक पांड्या, चार अच्छे खासे ऑलराउंडर है। हालांकि होल्डर को मुझे नहीं लगता आ, कल मौका मिलेगा, लेकिन फिर भी रखिएगा ज़रूर दोस्तों, हो सकता है कल ये भी अच्छा परफॉर्मेंस करे, तो इसीलिए चार ऑलराउंडर के साथ मैं जाऊंगा। ट्रेंट बोल्ट और राशिद खान, राशिद खान को मैं अभी तक ले नहीं पाया था, तो राशिद खान को इस टीम में ज़रूर ले लूँगा क्योंकि काफ़ी ज़बरदस्त करामाती खान कहा जाता है दोस्तों, तो इसीलिए इनको भी आ, मतलब हर टीम में छोड़ना ज़्यादा रिस्की हो सकता है। इस टीम का कैप्टन मैं विजय शंकर को और डेविड मिलर को वाइस कैप्टन बनाऊंगा, क्योंकि दोस्तों दोनों अगर खेले तो ज़बरदस्त खेलेंगे, अगर नहीं खेले तो कुछ भी नहीं, तो इसीलिए यहाँ पर दोनों को साथ में कैप्टन और वाइस कैप्टन लगाना काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा। अगर उल्टा करना चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं, मिलर को कैप्टन और विजय शंकर को वाइस कैप्टन भी आप बना सकते हैं। कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी अच्छी है और मुझे लगता है ये भी टीम सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग या बड़ी लीगों के लिए है, स्मॉल लीग के लिए ना यूज़ करें तो बेटर रहेगा, फिर भी आप यूज़ करना चाहे तो कर सकते हैं। इस टीम को भी क्लोज करते हैं। सातवीं टीम किस तरह से बनाई है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ।
आखिरकार संजू सैमसन अकेले को मैंने इस टीम में ले लिया है, बटलर और रिद्धिमान शाह को भी ड्रॉप कर दिया, तो ये भी एक ऑप्शन था, ये भी मैंने चूज़ कर लिया है। इसके बाद डेविड मिलर, शुभमन गिल, देवदत्त पडिक्कल, अभिनव मनोहर और यशस्वी जायसवाल, पांच बल्लेबाजों के साथ फिर से जाने वाला हूँ। आर अश्विन, विजय शंकर, हार्दिक पांड्या, तीन ऑलराउंडर फिर से रहेंगे। मोहित शर्मा को अभी तक नहीं ले पाया था, कुलदीप सेन को इनके साथ ले ले रहा हूँ। तो कुल मिला के ये भी दो गेंदबाज ज़बरदस्त है, हो सकता है कल ये ज़्यादा अच्छी गेंदबाजी करे और विकेटें निकाले, तो इसीलिए यहाँ पर मैं इस टीम को इस तरह से बना रहा हूँ। कुल मिला के ये भी टीम अच्छी खासी है। देवदत्त पडिक्कल को कैप्टन बना रहा हूँ, शुभमन गिल को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। ऑलरेडी मैं शुभमन गिल को कैप्टन बना चुका हूँ, तो देवदत्त पडिक्कल अगर कल ज़बरदस्त परफॉर्मेंस कर जाते हैं, विकेटें पड़ जाती है और वो अच्छा परफॉर्मेंस कर जाते हैं, तो इसीलिए इनको भी कहीं ना कहीं कैप्टन बनाना काफ़ी फ़ायदेमंद रह सकता है, तो इसीलिए यहाँ पर इस तरह से मैंने किया है। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी बढ़िया है, ग्रैंड लीग, बड़ी लीग या स्मॉल लीग, किसी भी लीग के लिए आप इस टीम को भी यूज़ कर सकते हैं। चलिए इस टीम को भी क्लोज करते हैं और आठवीं टीम देख लेते हैं किस तरह से बनाई है। आठवीं टीम में मैं सिर्फ संजू सैमसन के साथ जा रहा हूँ, उसके अलावा किसी और ऑल कीपर को इस टीम में नहीं लूँगा। शुभमन गिल, देवदत्त पडिक्कल, अभिनव मनोहर, यशस्वी जायसवाल, चार बल्लेबाजों के साथ जाऊंगा और हार्दिक पांड्या अकेले मेरे पास ऑलराउंडर रहेंगे। और अब देखिए ये Yuzvendra Chahal, Mohammed Shami, Trent Boult, Sandeep Sharma, Josh Little, तो इस तरह से पांच गेंदबाज। जी हाँ दोस्तों, कोई भी अच्छी गेंदबाजी करे विकेटें आपको जरूर मिलने वाले और काफ़ी ज़्यादा पॉइंट मिल सकते हैं इस तरह से भी, क्योंकि गेंदबाजी भी अच्छी चल जाती है तो ये टीम आपको काफ़ी ज़्यादा पॉइंट दिला सकते हैं और ग्रैंड लीग भी जिता सकते हैं। तो इस तरह से इसलिए मैंने पाँच गेंदबाजों को लिया। और मोहम्मद शमी को इस टीम का कैप्टन बनाऊंगा। लास्ट मैच में इन्होंने तीन चार विकेट्स निकाले थे, वैसे अगर फिर से निकाल देते तो आपको ये भी ग्रैंड लीग जिता सकते हैं, तो इसीलिए इनको कैप्टन बना रहा हूँ और संजू सैमसन को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है। तो इस तरह से इस टीम को मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूंगा, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूंगा। लेकिन टीम अच्छी है दोस्तों, काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकती है, ग्रैंड लीग जिता के भी दे सकती है। इस टीम को भी क्लोज करते हैं। नौवीं टीम देख लेते हैं किस तरह से मैंने बनाई। नवी टीम और भी अलग बना रहा हूँ, जॉस बटलर और संजू सैमसन दोनों को रख रहा हूँ इस टीम में। इसके अलावा किसी मतलब रिद्धिमान शाह को मुझे ड्रॉप करना ही पड़ा है, क्योंकि डेविड मिलर, शुभमन गिल, यशस्वी जायसवाल और डी जुरेल, डी जुरेल भी लास्ट दो तीन मैचेस में, दो मैचेस में चौंतीस चौंतीस दो बार रन बनाए दोस्तों। तो इनको भी कहीं ना कहीं शामिल रखना थोड़ा फ़ायदेमंद हो सकता है। अगर हो सकता है इनकी कल बल्लेबाजी आ जाए और ये और भी अच्छा परफॉर्मेंस करे, तो इसीलिए यहाँ पर इनको भी एक दो टीमों में कम से कम ज़रूर रखिएगा। इसके अलावा मैं सिर्फ हार्दिक पांड्या को ऑलराउंडर में रख रहा हूँ, आर अश्विन को भी मैंने ड्रॉप कर दिया है और विजय शंकर को भी मैंने ड्रॉप कर दिया है। होल्डर को मैं ज़्यादा जगह पे नहीं लूँगा, मुझे लगता है प्लेइंग इलेवन में शामिल नहीं रहेंगे। इसके बाद फिर से पिछली गेंद पिछली मैच में टीम में मैंने पाँच गेंदबाज लिए थे, इस बार चार गेंदबाज लूँगा। यह युजवेंद्र चहल, मोहम्मद शमी, ट्रेंट बोल्ट, राशिद खान। तो इस तरह से चार गेंदबाजों को ले रहा हूँ दोस्तों, जो कि काफ़ी फायदेमंद साबित हो सकता है। इस टीम का कैप्टन मैंने राशिद खान को बनाया है और वाइस कैप्टन बना रहा हूँ यशस्वी जायसवाल को, क्योंकि राशिद खान भी का पिछले दो तीन मैचेस में खास परफॉर्मेंस नहीं है दोस्तों, लेकिन रखिएगा, फ़ायदा हो सकता है कल ये ज़्यादा और भी विकेटें ले ले और ज़रूरत पड़ने पर अच्छे शॉट भी लगा सकते हैं, तो इसीलिए कैप्टन बनाना फ़ायदेमंद ही रह सकता है। और यशस्वी जायसवाल भी अच्छे खासे फॉर्म में, इसलिए इनको वाइस कैप्टन भी बना रहा हूँ। इस टीम को भी मैं ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग या बड़ी बड़ी लीगों के लिए सजेस्ट करूँगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ नहीं करें तो बेटर है, क्योंकि ग्रैंड लीग में आपको थोड़ी अलग और हटके टीम लगाना ज़रूरी होता है और उसी से आप ग्रैंड लीग जीतते हैं। और देखी होगी आपने तो काफ़ी अटपटे से टीमें रहती हैं जो ग्रैंड लीग जीतती है, तो इसीलिए इस तरह से मैंने टीम लगाई। इस टीम को भी क्लोज करते हैं और दसवीं टीम देख लेते हैं किस तरह से मैंने बनाई। दसवीं टीम की बात करूँ तो यहाँ पर सिर्फ बटलर के साथ जा रहा हूँ। David Miller, Hetmyer, Shubman Gill, Yashasvi Jaiswal चार बल्लेबाज रहेंगे। आर अश्विन, हार्दिक पांड्या दो ऑलराउंडर, Trent Boult, Sandeep Sharma, Mohit Sharma और एन अहमद को अभी तक नहीं ले पाया था, क्योंकि ये भी अच्छे खासे गेंदबाजी कर रहे हैं, विकेटें इनको भी मिल रही है, तो इनको भी लेना ज़रूरी है दोस्तों। एक जगह पे नहीं, मुझे तो लगता है आप ज़्यादा भी टीमों में लेते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं। एक बात ज़रूर बताना चाहूँगा दोस्तों, मैंने जो जो भी टीमें बताई इसमें एक या एक या दो चेंजेस ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि हर वो बंदा अगर सेम टीम लगाएगा तो जीतना सबका जीतना तो पॉसिबल नहीं है, जीतने वाला तो कोई एक ही है, तो इसीलिए कुछ ना कुछ चेंज ज़रूर कीजिएगा, चाहे वो एक ही एक कम से कम एक ही चेंज क्यों ना हो। इस टीम का कैप्टन मैं हेटमायर को बना रहा हूँ, क्योंकि हेटमायर भी अगर इनकी पारी आ जाती है और जल्दी आ जाती है तो लंबे लंबे छक्के लगा सकते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर इनको कैप्टन बनाना काफ़ी फ़ायदेमंद रह सकता है। और डेविड मिलर को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, ये भी काफ़ी ज़बरदस्त बैट बल्लेबाज है, तो इन दोनों पर ज़्यादा लोग दाव नहीं लगाएंगे कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए, और अगर अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो आपको ग्रैंड लीग जीतने से कोई नहीं रोक सकता। यहाँ पर भी उल्टा करना चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है हेटमायर ज़्यादा बेटर है, इसीलिए इनको मैं इस टीम का कैप्टन बना रहा हूँ। इस टीम को भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग या बड़ी लीगों के लिए यूज़ करना है, स्मॉल लीग के लिए यूज़ ना करें तो बेटर है, फिर भी आप यूज़ करना चाहें तो वैसे इतनी बुरी भी टीम नहीं है। इस टीम को भी क्लोज करते हैं और ग्यारहवीं टीम, आज दो टीमें एक्स्ट्रा बता रहा हूँ दोस्तों, ग्यारहवीं टीम देख लेते हैं। यहाँ पर फिर से रिद्धिमान शाह, जॉस बटलर और संजू सैमसन तीनों को साथ में ले रहा हूँ। शुभमन गिल, देवदत्त पडिक्कल, अभिनव मनोहर, यशस्वी जायसवाल चार बल्लेबाजों को ले रहा हूँ। अश्विन, विजय शंकर, हार्दिक पांड्या और युजवेंद्र चहल गेंदबाजी में। तो इस तरह से ये भी टीम काफ़ी अलग और हटके है और सेफ भी लग रही है, तो इस टीम को आप ग्रैंड लीग या बड़ी बड़ी लीगों के लिए यूज़ करेंगे तो अच्छा ही है, लेकिन स्मॉल लीग के लिए भी मुझे लगता है कोई दिक्कत तो नहीं होनी चाहिए, फिर भी आप ना यूज़ करना चाहे तो कोई बात नहीं। इस टीम का कैप्टन मैं मनोहर को बना रहा हूँ और यूजी चहल को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों मनोहर भी दो तीन मैचेस में अच्छा परफॉर्मेंस रहा है और हो सकता है कल भी अच्छा परफॉर्मेंस हो, तो इसीलिए इनको कैप्टन बना रहा हूँ। थोड़ा हटके सोच रहा हूँ, तो इसीलिए, क्योंकि दोस्तों अगर सच में अच्छा परफॉर्मेंस कर देते तो हमें काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा कर करा के दे सकते हैं, तो इसीलिए ग्रैंड लीग भी जिता सकते हैं। और चहल भी दो, अगर दो तीन भी विकेट्स लेते हैं तो भी आपको काफ़ी फ़ायदा करा सकते हैं। इस टीम को भी मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग या बड़ी लीगों के लिए सजेस्ट करूँगा, स्मॉल लीग के लिए सजेस्ट नहीं करूँगा। इस टीम को भी क्लोज करते हैं और बारहवीं टीम किस तरह से बनाई है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ।
बारहवीं टीम यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, फिर से जॉस बटलर के साथ जा रहा हूँ। अगर आप चाहे तो यहाँ पर संजू सैमसन को भी ले सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है बटलर के साथ जाना बेटर रहेगा। David Miller, Shubman Gill, Yashasvi Jaiswal, D Jurel, फिर से यहाँ पर एक एक टीम में और ले लूँगा मैं। उसके बाद अश्विन, विजय शंकर, हार्दिक पांड्या, तीन अच्छे खासे ऑलराउंडर और मोहम्मद शमी, उसके बाद ट्रेंट बोल्ट और राशिद खान। तो इस तरह से तीन गेंदबाजों को भी साथ में मैंने शायद अभी तक नहीं लिया था, तो इसीलिए इन तीनों को भी साथ में ले लूँगा। तो कुल मिला के ये भी टीम ज़बरदस्त बन रही है दोस्तों। इस टीम का और एक खासियत है कि डेविड मिलर को अभी तक कहीं पे कैप्टन नहीं बनाया था, तो इसलिए इनको कैप्टन बना लूँगा। और आर अश्विन पर भी आप मतलब इनका भी परफॉर्मेंस अभी पिछले कुछ मैचेस से काफ़ी बढ़िया रहा है और इनको भी मैंने अभी तक कैप्टन या वाइस कैप्टन नहीं बनाया था, तो इस टीम का उनको वाइस कैप्टन बना दूंगा। तो कुल मिला के अच्छी खासी टीम है, चाहे आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करें, चाहे आप स्मॉल लीग के लिए यूज़ करें, चाहे आप बड़ी लीग के लिए यूज़ करें, कौन सी भी लीग के लिए ये भी टीम काफ़ी बेहतर हो सकती है। हाँ, सिर्फ अगर आप चेंज करना चाहें तो डी जुरेल की जगह पे अगर कोई और बैट्समैन लेना चाहे तो वो भी कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है डी जुरेल को भी एक कुछ टीमों में ज़रूर रखेगा, काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकती है। तो इस तरह से ये भी टीम काफ़ी बढ़िया है, इसे भी क्लोज करते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों कि I hope आपको मेरी सभी टीमें और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आएगा, और अगर पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है ना दोस्तों, तो जल्दी से जल्दी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे ही टीम्स आपको मिलती रहे और आप अच्छे से अर्निंग करें करते रहे। साथ ही साथ टेलीग्राम के लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ दोस्तों, वहाँ पे भी उसे ज्वाइन जरूर कर लीजिए। एक दो और एक्स्ट्रा टीम, दो तीन एक्स्ट्रा टीम देने की कोशिश करता हूँ। साथ ही साथ कौन-कौन सब्सटीट्यूट है उसके भी स्क्रीनशॉट शेयर करता हूँ और प्लेइंग इलेवन में क्या चेंजेस है वो भी वहाँ पे बताता हूँ। तो इसीलिए टेलीग्राम को ज्वाइन करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा आपके लिए। तो आई आई होप दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you और गुड बाय।